दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता ही है one U I three point zero update आने के बाद आपके डिवाइस में एक नया फीचर आने वाला है, वो है double tap screen sleep. Double tap screen sleep, ये आपको नया फीचर यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। लेकिन वो फीचर कौन सा है और उसे आप पहले इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं, मतलब कि आप किसी भी एंड्रॉइड डिवाइस में इस फीचर जो है लेके आ सकते हैं। हाँ दोस्तों, तो इसके लिए आपको अपडेट की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अपडेट आ जाती है ऑफिशियली तब तो काफी बढ़िया है, लेकिन आप अनऑफिशियल तरीके से भी अपने डिवाइस में ये फीचर इंस्टॉल कर सकते हैं। पहले तो मैं आपको ये फीचर दिखाता हूँ कि आपको ये मिलता कहाँ पे है, ठीक है। उसके लिए जाना होगा आपके फोन की सेटिंग पे, ठीक है। चले गए फोन की सेटिंग पे जाने के बाद ध्यान से देखना आप, ठीक है। ये आपको फीचर मिलेगा, नीचे को डाउन करेंगे, एडवांस फीचर वाले ऑप्शन में जाएंगे, फिर आप नीचे को स्क्रॉल डाउन करेंगे, फिर मोशन एंड गेस्चर पे जाएंगे, फिर आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा Double Tap To Sleep. यहाँ पे Double Tap टू वेक है, ठीक है। Double Tap टू वेक आपको ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। मतलब कि आप स्क्रीन को लॉक करते हैं तो आप Double Tap करते हैं तो आपकी स्क्रीन ऑन होती है, तो Double Tap टू वेक। अब आएगा ऑप्शन आपका Double Tap To Sleep, मतलब कि स्क्रीन में Double Tap कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे Double Tap करता हूँ स्क्रीन पे अपने, ठीक है, फोन लॉक हो गया। ये फीचर मैंने इंस्टॉल करके रखा हुआ, ये Double Tap टू अवेक, ये तो फीचर आपका फोन में था, ठीक है। जैसे कि मैंने Double Tap किया, स्क्रीन में ये लॉक हो गई। तो ये फीचर आने वाला है, लेकिन ये मैंने पहले ही यहाँ पे रखा हुआ है, तो आपने कैसे अपने फोन पे इंस्टॉल करना है वो मैं आपको यहाँ पे डिटेल में बताऊंगा। और दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे इस तरह की वीडियो जो अपलोड होती रहती है। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये फीचर आपके फोन में बेसिकली आएगा कैसे, ये बिल्कुल स्मूथली वर्क करता है। आप ये मत सोचना कि आप इसे इंस्टॉल करके आपको पछतावा हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। तो इसके लिए आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी, जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। तो उसकी सेटिंग कैसे करनी है वो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। तो दोस्तों, मैंने एप्लीकेशन यहाँ पे ऑलरेडी डाउनलोड करके रखी हुई है, आपने डाउनलोड कर लेनी है। अब उसकी सेटिंग्स कैसे करनी है मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, ठीक है। फर्स्ट टाइम जब ओपन करेंगे आपको इस तरह का ऑप्शन आएगा, Double Tap to screen off, आपने इसे यहाँ से ऑन करना है, यहाँ से ऑन कर दिया। फिर इनेबल का ऑप्शन आएगा, आपने इनेबल पे जाना है फर्स्ट वाला, फिर सर्विसेज पे जाना है, फिर Double Tap स्क्रीन को यहाँ से आपने इनेबल कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपने बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपने इनेबल सेकंड वाला इनेबल करना है आपने, फिर आपने Double Tap स्क्रीन को यहाँ से इनेबल कर देना है। फिर आपने फिर से बैक आना है, फिर आपने लास्ट वाला ऑप्शन आपने इनेबल करना है, यहाँ से हो चुका है इनेबल। उसका बैक आना है, फिर आपने Double Tap to screen on यहाँ से आपने ऑन कर देना है। फिर सिंपली आपने बैक आ जाना है। अब मैं स्क्रीन में Double Tap करूंगा, ठीक है, तो जैसे मेरा फोन ऑफ हो चुका है। ये है ना कमाल का फीचर। तो आप अपने इस फीचर को किसी भी एंड्रॉइड डिवाइस में, जरूरी नहीं सैमसंग का डिवाइस हो, किसी भी डिवाइस में से इंस्टॉल कर सकते हैं और यूज कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो, मैं आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।